Express 0.999 and so on in the form P by Q. Are you surprised by your answer? With your teacher and classmate, discuss why the answer makes sense. इसे हमें पहले तो फ्रैक्शन में बदलना है। ये है 0.9999 एंड ऑल, एक ही डिजिट रिपीट हो रहा है और सिर्फ रिपीटिंग डिजिट है डेसिमल के बाद, तो हम इसे x लेट कर लेते हैं और इस इक्वेशन को 1 कह देते हैं। क्योंकि एक ही डिजिट रिपीट हो रहा है तो हम दोनों तरफ 10 से मल्टीप्लाई कर देते हैं। अगर आप ये समझना चाहते हैं कि किसी भी डेसिमल एक्सपेंशन को p बाई q की फॉर्म में कैसे डालते हैं तो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर आप उस वीडियो लेक्चर को देख लेंगे तो आपको शॉर्टकट मेथड्स भी आ जाएंगे और ये पूरी टेक्निक आपको अच्छे से समझ आ जाएगी। तब ये क्वेश्चन आप सेल्फ भी सॉल्व कर पाएंगे। Multiplying both sides by 10, this becomes 10x equals to 9.99 and so on, and let's call this equation as 2. अब हम इक्वेशन 1 को इक्वेशन 2 से सब्ट्रैक्ट करेंगे। X को 10x से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 9x आ जाएगा और यहाँ पर 9.999 से हम 0.9999 को सब्ट्रैक्ट करेंगे। डेसिमल के राइट साइड पे तो सब जीरोस आ जाएंगे और यहाँ से 9 आएगा, तो ये 9 आ गया। बोथ साइड 9 से डिवाइड करेंगे तो 1 आ जाएगा। X आ गया 1। अब आप सोच रहे हैं कि ये 0.9999 कैसे 1 में बदल गया। यही चीज़ को डिस्कस करने के लिए कहा गया है। आपने देखा होगा एग्जाम्पल में भी कि अगर इस टाइप से 1 डिजिट रिपीट कर रहा होता है, 6 के डिनोमिनेटर में 9 आता है। अगर 2 डिजिट रिपीट कर रहे होते हैं तो 12 के बाद डबल 9 आएगा। इसी तरह से अगर 3 डिजिट्स रिपीट कर रहे होते हैं तो 123 के बाद 3 बार 9 आएगा। ये पैटर्न चल रहा है, ये शॉर्टकट मेथड है। इस केस में भी क्या हो रहा है, क्योंकि ये 9 बाय 9 आ जाएगा तो ये 1 में बदल जाएगा। यही वजह है कि इसका आंसर 1 आ गया है। अगर आपको ये वीडियो लेक्चर्स यूज़फुल लग रहे हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इस चैनल पर ट्रस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर सीरियसली 9th क्लास को पढ़ाया जाएगा और extra questions R D Sharma, R S Agarwal और पास्ट पेपर एक्सपीरियंस से लिए जाएंगे और इस बात का पूरा ध्यान रखा जाएगा कि उस टॉपिक के सभी तरह के क्वेश्चंस आप टैकल कर सकें। Thanks for watching.